आज दरअसल हम बातचीत करना चाहते हैं कि दरअसल भारतीय जनता पार्टी को हुआ क्या है, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी टीम को अचानक क्या ऐसा शौक लगा है कि वो पूरी तरीके से अब हिंदू मुस्लिम की बाइनरी पर आकर टिक गए हैं। पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पहले दौर के चुनाव के फौरन बाद जिस तरीके से पूरे मुस्लिम समुदाय को घुसपैठिया बताने की कोशिश की, ज्यादा बच्चे पैदा करने वाले की कोशिश की और 18 साल पुराने मनमोहन सिंह के बयान को लेकर पूरे नैरेटिव को बदल बदलने की कोशिश कर रहे हैं, उसके संदर्भ में सवाल उठता है कि आखिर भारतीय जनता पार्टी को इस सांप्रदायिक मुद्दे को खड़ा करने की जरूरत क्यों है? क्या 18 साल पुराना मुद्दा 2024 में उनको वोट दिला पाएगा? यह बड़ा सवाल है। या पिछले 10 सालों में जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने काम किया है, बड़े-बड़े दावे किए गए हैं, बड़े-बड़े वायदे किए गए हैं, क्या वो फीका पड़ता जा रहा है? क्या वो अब वोट लाने के लायक नहीं बचा है? इसी पर करेंगे चर्चा। लेकिन सबसे पहले आपको बता देते हैं कि आज हम क्यों दोबारा इसी मुद्दे पर बात करने के लिए मजबूर हुए हैं। दरअसल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पहले कहा था कि जब उनकी सरकार थी, यानी वो कांग्रेस पार्टी की सरकार की तरफ इशारा कर रहे हैं, ये बात उन्होंने दो दिन पहले कही थी। जब पहले जब उनकी सरकार थी तो उन्होंने कहा था कि देश की संपत्ति पर पहला अधिकार मुसलमानों का है, ये संपत्ति इकट्ठा करके किसको बांटेंगे? जिनके ज्यादा बच्चे होंगे उनको बांटेंगे, घुसपैठियों को बांटेंगे। क्या आपकी मेहनत की कमाई का पैसा घुसपैठियों को दिया जाएगा? आपको मंजूर है ये? उसके बाद प्रधानमंत्री जी उसी भाषण में कुछ और कहते हैं, ये उन्होंने राजस्थान के बांसवाड़ा में कहा था। ये कांग्रेस का मैनिफेस्टो कह रहा है कि वो माताओं और बहनों के सोने का हिसाब करेंगे, उनकी जानकारी लेंगे और फिर वो संपत्ति को बांट देंगे और उनको बांटेंगे जिनको मनमोहन सिंह जी की सरकार ने कहा था कि संपत्ति पर पहला अधिकार मुसलमानों का है। भाइयों और बहनों, ये अर्बन नक्सल की सोच मेरी माताओं बहनों आपका मंगलसूत्र भी नहीं बचने देंगे। यह भाषा है देश के प्रधानमंत्री की। अब yogi adityanath, yogi adityanath जो अपने आप को एक दूसरे हिंदू आइकॉन के तौर पर पेश करने की कोशिश कर रहे हैं, वो कहते हैं, ये कहते हैं कि पर्सनल लॉ को फिर से लाएंगे, ये लोग शरिया कानून लागू करेंगे। शरिया कानून लागू करेंगे मतलब ये कभी-कभी तो मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के बोल को सुनकर कि हम हिंदुस्तान के अंदर की राजनीति को देख रहे हैं, हिंदुस्तान के बाहर की किसी राजनीति को देख रहे हैं आखिर। लेकिन एक बड़ा सवाल यह है कि जो प्रधानमंत्री यह कहते हैं कि पिछले दस सालों के अंदर हिंदुस्तान का रुतबा पूरी दुनिया में बढ़ा है, जो ये दावा करते हैं कि हिंदुस्तान दसवीं पायदान से बढ़ के पांचवीं पायदान पे आ गया, दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है, जो ये दावा करते हैं कि हिंदुस्तान दुनिया की सबसे बड़ी फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है, जो ये दावा करते हैं कि अगर वो दोबारा आए तो अगले टर्म में भारत तीसरी दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था हो जाएगा, जो ये दावा करते हैं कि आज अमेरिका दुनिया के हर कोने में भारत का जबरदस्त तरीके से भारत की पहचान बनी हुई है, जो ये दावा करते हैं कि उनका कार्यकाल का जो आर्थिक ग्रोथ है, जो जो आर्थिक जिसे कहते हैं इकोनॉमिक ग्रोथ है, वो मनमोहन सिंह तो छोड़िए बाकी सारी सरकारों से बेहतर है। उनको शरिया कानून के बारे में क्यों बात करने की जरूरत पड़ रही है? उनको हिंदू मुसलमान की बाइनरी खड़ा करने की जरूरत क्यों पड़ रही है? वो मुस्लिम तबके को क्यों निशाने पर लेने की कोशिश कर रहे हैं? क्यों 18 साल पुराने मनमोहन सिंह की बातों को सामने रखकर लोगों को डराने की कोशिश कर रहे हैं? और क्या हिंदू इस देश का इतना कमजोर है कि वो इनकी बातों में आकर डर जाएगा और झारों झार सारे वोट इनकी झोली में लाकर डाल देगा? ये बड़े सवाल है कि लोकतंत्र जो है ये रोटी कपड़ा मकान पे वोट पड़ेगा या भावनात्मक दोहन करके वोट।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।